हाँ जी पास जी।
जी बोलिए सर।
हाँ प्रश्न ये है पास जी हाँ जब हम यिर्मयाह की किताब पढ़ते हैं तो इक्कीस अध्याय की बाईस आयत में लिखा है कि हे भटकने वाली कन्या तू कब तक घूमेगी और लास्ट में उसमें दिया गया है कि अ, ए, स्त्री पुरुष की अ, सहायता करेगी।
जी। जी। जी।
तो इसको थोड़ा बताइए मैं इसको समझ नहीं पा रहा हूँ कैसे करेगी?
अ, ओके ओके तो जहाँ तक मैं समझता हूँ कि यिर्मयाह की किताब इकतीस का बाईस का कोट इन्होंने किया। जब मैं ग्रेट कमीशन की कॉन्फ्रेंस करता था पास्टरों के बीच में, तो मैं यही वचन को कोट करता था कि पुरुष हो या स्त्री हो, परमेश्वर ने सबको चुना है और परमेश्वर सबकी अ, इस्तेमाल करेगा। और यिर्मयाह जो मेजर प्रॉफिट में से एक है, वो ये प्रोफेसी करता है कि ऐसा दिन आएगा, लाइए इकतीस का बाईस, ऐसा वक्त आएगा जहां पे वो कहता है, हे भटकने वाली कन्या, तू कब तक इधर उधर भटकती रहेगी या फिरती रहेगी? यहोवा की एक नई सृष्टि पृथ्वी पर प्रकट होगी। याद रखो, यहोवा की एक नई सृष्टि पृथ्वी पर प्रकट होगी, अर्थात नारी पुरुष की रक्षा करेगी। तो इसका मतलब ये हुआ, अ, जो भविष्य की बातें आप सभी जानते हैं, जब डैनियल प्रोफेसी करता था तो उसका लैंग्वेज अलग होता था। हालांकि वो भाषा यीशु के लिए थी, कलीसिया के लिए थी, एंटी क्राइस्ट के लिए थी, ट्रिपल सिक्स जो एंटी क्राइस्ट उसके लिए थी। और ऐसे बहुत सारे प्रॉफिट्स जब डिलीवरी करते थे कोई स्टेटमेंट को, तो ऐसी कोई बातों को लेते थे जिसका कनेक्शन अभी हम समझ सकते हैं। कलीसिया किसको कहा है? स्त्री को। स्त्री किसको रिप्रेजेंट करती है न्यू टेस्टमेंट में? कलीसिया को, दुल्हन, फीमेल। वैसे ही कहता है कि ऐसा युग आएगा कि जहां पे स्त्री पुरुष की सहायता करेगी। ट्रांसलेशन में अलग-अलग जगह पे और भी है कि, अ, जो है पुरुष, अ, स्त्री से मदद मांगेगा, अलग है। लेकिन आपने क्योंकि पूछा है, ये युग आ चुका है और अभी चल भी रहा है। आप सभी जानते हैं कि लेडीज खास करके आदम के टाइम से, आप मेरे साथ में हैं ब्रदर?
यस यस
जी जी जी। एक प्रश्न आपको भी पूछूंगा और जो दर्शक देख रहे हैं उनको भी पूछूंगा कि आदम से औरत निकली, ये बात सही है?
बिल्कुल सही है।
ओके, लेकिन पूरी दुनिया किससे निकली? औरत से, औरत से, औरत से, औरत से, ऐसे बोलना है।
पूरी दुनिया ते अ, हवा से आ
<laughs> तो वापस कहता हूं कि औरत निकली आदम से, ये सच है, लेकिन पूरी दुनिया, बड़े बड़े राजा महाराजा, दुनिया का कोई भी तुर्रम खान कहां से निकला है? औरत से। तो ये क्या बताता है?
जी जी।
और आज भी देख लो, बहुत ध्यान से सुनना, बच्चा जैसे ही पैदा होता है वो उसको पाल, माफ करे, पैदा करने वाली कौन है? औरत।
हाँ जी।
अब दूसरा ध्यान से सुनना, पैदा होने से लेके मट्टी में जाने तक उसका कनेक्शन किसके साथ रहता है? औरत। मां के रूप में, बहन के रूप में, पत्नी के रूप में। आप समझ गए?
बिल्कुल बिल्कुल सर।
यह है कनेक्शन, ठीक है?
हाँ जी हाँ जी।
या thank you sir.